एड्रीवन असलाम आलेकों मैं किरन कान वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल किरन विद फैमली आज हम आपने देखा हमारी रेसिपी आज बनाने जा रहे थे हैं मैंगो फुर्ट ट्राइफल की रेसिपी आपको हमारी कैसी लेगी कितने जबर्दस सी मैंने fruit rifle बनाया है अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो comment करें हम इसको हम साथ चम्मज जो है वो custard के डालेंगे तीन चार पाच छे साथ चम्मज हम ने टाल दिये हैं और इसके अंदर हम दूड डालेंगे पहले हम इसका पेस बनाएंगे के इसलिए हम पेस बनाएंगी कि डलिया ना पड़ जाए हम इसके अंदर हम दूड एट करेंगे इसके अंदर हम दूड डाल के और हिलाते रहेंगे इसको हम मिक्स करेंगे इसलिए इसको दूड में डालेंगे के गुखलिया ना पड़ जाए इसलिए मैं इसको मैं मिक्स करके दूड के अंदर इसको अच्छी तरीके से इसको मैं फेटूंगी साथ चम्मज लिए है मैंने कस्टर के इसको अच्छे तरीके से मैं मिक्स करूंगी कि कहीं गुपलिया ना पड़ जोएं कि देखें अच्छे तरीके से यह मिक्स हो रहा है देखें बिल्कुल वीश के अंदर गुपलिया नहीं पड़ी है आप देख सकते हैं अच्छे से हमारा मिक्स हो गया है है जाए तक का देट फिर्स मेफ मेंक डूड़ liya है तो मैंने वाइल करने के लिए रख दिया therapर देखिंस हमेरा दूड़ जो है वाइल हो गया है इसके अंदर कें प्लूड ला घृड़ दूर के अマझ च़लाते रहेंगे जब तक चीनी जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स ना हो जाए हम चम्मा चलाते रहेंगे तो प्र土 और तो अँशताइद के लिए विवर्ष यह हमारी चीनी थारीकसे मिक्स हो गई है जो हमने कस्टर का हम पेस बनाया था वह अब इसकंदे कस्टर हमच्टर टाल ताल त रहेंगे उसको मिलाते रहेंगे कि इसके आपका मिलाते रहेंगे कास्टर होगा कि आपके अच्छा हमारा रेडी होगा देखें जरा सीवी कुख्लिया नहीं पड़ी है बहुत ही अच्छा सा हमारा तयार हो गया है आप इसको ठंडा करने के लिए रूम टेंपरेचर पे रख देंगे इसको ठंडा करने के लिए एक घंटे बाद फिर मापको दिखा लिए कज़ते हैं अप आमस्क के शार। है कि वी वरिवर कश्टर्डड हमारा ठेंड़ अब वाइख हम तरह सो तरीका बताते है इसको हम बैक के अंदर सिपर आंदर सिंगे अधर हम डालेंगे इस तो हम दिखाते हैं यह से से लेहर बनाएंगे स्कूस्ट की देखें यह एक लियर्ड मैंने बना ली है कस्टर्ड की इवेवर्स घ्लका क्सेटर्ड लाएंगे उसको कि दें, हम से दम यूटर मैं इसके और एक कास्टर्ड लाव लहसं करका लेखें दुन में कुस्टर्ड लिया ठाल बंगर कैक स्illeurs कि मैं आद लिया ऑब बिसक्टभास भाशी धान ट नबकर कि आएखें हम लेयर जो है वो केके लगाएंगे अगर केक के हम लियार लगा रहे हैं इसकी लग गई है अब यह जैली है जैली को मैंने बना ली थी है इसकी आप एक लियर हम इसकी जैली के लगाएंगे करेंगे साइडे कवर करेंगे आप साइडे कवर करें सारी जैली से फिर हम बीच में लगाएंगे पहले हम साइडे कवर करेंगे क्या एक आप साइडे करेंगे आप से जैली के लियर लगा लीच में लिएStudy. बारिक बारी काट लिये थे वो आप मैंगो की एक लेयर लगाएंगे ऐसे आप लेयर लगाएंगे मैंगो की पहले हम कौने से हम इसकी लेयर लगाएंगे मैंगो की पहले हम कौने जो है वो हम कवर करेंगे पुक की मेरे लागा लिए लीए अफ साहरे आमों के बीच में डाल डालेंगे हमारी के लियर में कई है मैंनु 157 हम नेंके मैं में अटालन्स कि लियर लगा है अब इसके ना हम अस्टरद ढालेंगे वही तरीका करेंगे हम McT RED का लेगा नादिगे आथे पॉस्टर्ड के लियर चना लेंगे लिए पॉस्टर्ड के लियर बना ली है तो वीवर्ज यह हमारी जैली जो है वो जम चुकी है अब हम इसके स्लाइस दरेंगे बारिक बारिक इसके लियर काटेंगे और बारिक बारिक हम इसकी जैली के पीसेस का जो है है सो वीवर्ज हम यह बारिक बारिक जैली की हम यह जैली जम चुकी है अमारी और अब हम जो हैं जैली की के पीसेस करेंगे बारिक बारिक हम चपोर चपोर हम जैली कट करेंगे जैली कट हो गई अब इसको अंदर डालेंगे अब हम इसको अब देखें कितनी चपों चपों से जबर्दस हमारी जैली जो है सबको पढ़े इस दफ़ा निखाते हैं आपको चबमस से तयार हो लगी है मैंगो जैली अब सब्सक्राइब हमारी जैली हमने कट कर ली थी अब जैलियों को हम साइडों पे लगाएंगे पहले साइडे पहले हम कवर करेंगे इसको करेंगे जैली जैली लगा दी है सारी जैली जैली जो है मैंने साइडों में लगा दी है इसमें थोड़ी सी बीच में डाल देंगे जैली ओंको करेंगे जैली को अब लगा दी है अब हम इसके अंदर करेंगे जैली लगा दी है अब हमने की क्रीम ली है क्रीम को अखम क्रीम को अखम क्रीम को अखम करेंगे अब हमारा फूट ट्राइफल कितना जबरदस सा लग रहा है और क्या शकल आई है मैंगो ट्राइफल की आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार सा हमारा ट्राइफल रेडी हो गया है मैं उमीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी आप कमेंट्स करके जरूर बताइगेगा कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी